अपने चैनल दालिमटे स्टगलर में इस बीडियो को मालूम है जिन में बताया है जो camera bank scholar portal है उस पे आपने कैसे जो है वो ट्रैक करना है अपनी fellowship को अब बहुत सारे लोगों यह बोल रहे हैं कि जी उस पे जो है हमारा generated का स्टेटस आ रहा है और जो वहां पे स्टेटस आते हैं जैसे बैंडिंग वेदी इनवर्सिटी है या जिसके बाद आता है अप्रूब में आगी क्या स्टेटस चेन होगे तो उसके बाद का आगे का प्रोसेस है पी एप एप एमस पे ट्रैक करना आपकी फेलोशिप को वहां पे पीएप एमस यह क्या है पब्लिक फाइनाशल मेंजमेंट सिस्टम एक ऐसा पोर्टल क्रेट किया है जिसके थूँ जो है वो पैस कैसे अपने फेलोशिप के स्टेटस को चेक करना है क्या के डिटेल चाहिए डिटेल जनरली वहां पे चाहिए होती है आपका अकाउंट नंबर आपके बैंक का नाम और एक क्याप्चा जो है अब भरना होता है और उसके अधार को आपको बता देता है कि कौनसी स्टेज पे लास्में लाइक जरूर करें कमेंट करेंगे अगर आपको कोई क्या होती है तो शेर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि सब को एवैल्योब इंफोनेशन और सब्सक्राइब कर लें मेरे चनल को अगर आप नहीं मेरे चनल पे ताकि एक्षिन से लेटीड हर लेटेश्ट अगरें से पहुंचे वाई दोस्तों सुरू करते हैं जैसा यह इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है यह पी अफमस का ओफिशियल वैब साइट है और ऑफिशियल वैप पेज है पब्लिक फैनाशल मेंट सिस्टम का इसमें नीचे जब हम स्क्रॉल करेंगे तो हमारे पा जैसे बेंग अकका नमबर है बेंग कानाम है और वहाद क्याक्चा हमें भरना होता है तो मैं भर के आपको बताओं-बरताओंfunding कि कीस तरह से जलो हमारे पासों हमारी पेंट स्टैटक। वह आता है किस लेवल पर जो हबड़ुबल हुए हैं कहा तक पहुंची है यह देखे दोस्तों मैंने यहाँ पर डिटेल भरा है उपर और उस डिटेल को भरने के बाद सर्च उप्सन पर क्लिक किया तो मेरे पास कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है जिसमें आपको बैंक का नाम सो होगा नीचे मैं वो भी दिखाऊंगा अकाउंट नंबर सोगा बेनफेसरी का नाम जिसको वो पेमेंट जाएगी उसका नाम होगा स्कीम का नाम होगा परपस किस परपस के लिए दी जा रही है इसी तरह से सारी डिटेल जो है वो आपको बताए जाएगी स्कीम नेम में राजीव गानी नेशनल फैलोशीप और सेड्यूल कास्ट एस जेए यह स्कीम का नाम है जो आपको फैलोशीफ मिलेगी परपस के यह चारे अमांट है यह सारा आपको यहां पर बताया जाएगा एजंसी का नाम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमिश्ट ड्राइ यहां पर जो स्टेटस है आप देख रहे हैं यहां पर दो तरह का स्टेटस आपको रिफ्लेक्ट करेगा यह पहला अंडर पोसेसिंग बिद एजेंसी एजेंसी का मतलब है कि UGC अभी आपकी फैलोशिप जो है वह अप्रूब दो कर दी है उसने UGC के पास से डन है लेकिन व अगर आपका कैनरा बैंक का ही अकांट है तो लेकिन जब UGC वह पैसा कैनरा बैंक को दे देगा तब उसके बाद अगला स्टेटस चेंज होगा अंडर प्रूसेसिंग बिद बैंक पार पेमेंट कि आपके बैंक में पैसा आने वाला है और जैसे ही यह स्टेटस रिफ्लेक में इससे पहले जो कैनरा बैंक पॉर्टल है उस पर कैसे ट्रैक करना है वो मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूं अलांकि यह वीडियो अपडेट करने के लिए मुझे थोड़ा सा समय लग गया क्योंकि जिससे मैंने इंफ्लमेशन मांगी थी उनका अभी नो रिकाउ हैं यह मेरे चैनल पर ताके इस प्रिम्स अच्टर से लेटेड हर लेटेस्ट अपडेट आप तक चल्दी चल्दी सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यान से पहुंचे थैंक यू थैंक्यू थैंक्स लाट